दोस्तों, आप सभी पलवान यूज़र का इस Devbhoomi Pariwar Haldwani के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं दोस्तों। और जो अभी अभी अपडेट निकल के आई है PVC Meta dot I O के अंदर कुछ टोकन आप विड्रॉल कर सकते हैं, उसकी जो अपडेट है उसको चेक करने के लिए आप ट्रस्ट वॉलेट ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद आप अपने ब्राउज़र में चले जाएंगे। ब्राउज़र में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे PVC Meta dot I O के अंदर जहाँ पर हम लोग सीड फंडिंग करते हैं, सीड फंडिंग की जो स्टेटस जहाँ पर शो होती है वहाँ पर आप चले जाएंगे। तो वहाँ पर यहाँ पर आप देख पाएंगे कि इंटर सीड रिवॉर्ड, जहाँ पर दो कंडीशन ऐड की गई है, जिसमें पहला seed reward will be redeemable 85% as PVC Meta value and 15% farming value, और PVC Meta value and farming value will be updated within 48 hours in user wallet on token farming page. कुल मिला के यहाँ से आप जो भी टोकन विड्रॉल करेंगे वो आपको आपके कनेक्टेड वॉलेट के टोकन फार्मिंग वाले पेज के अंदर दिखाई देंगे, जिसको हम लोग यूज़र वॉलेट के नाम से जान रहे हैं, जो अभी कुछ टाइम पहले ही अपडेट हुआ है। तो यहाँ पर आप विड्रॉल करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। मैं फाइव विड्रॉल जिस जैसे कि अपडेट आ रहे हैं कि फाइव PVC मेटा टोकन को अपडेट किया जा सकता है। और दोस्तों इस पे जो भी चार्ज कटेगा ब्लॉकचेन पे वो चार्ज भी आपको देना होगा। तो यहाँ पर हम लोग रिडीम करेंगे। मैंने फाइव एंटर करके इसको रिडीम का बटन प्रेस किया है दोस्तों। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, इसको अप्रूव कर लेते हैं और अप्रूव कर से पहले पिन डाल के अनलॉक कर लेते हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये प्रोसेस जो है कंप्लीट हो गई है। और ये देखिए दोस्तों, मैसेज भी आ गया है, attention for redeem, seed reward has been redeem successfully, thanks. तो यहाँ पर आप देख पा देख पा रहे होंगे कि पांच जो मैंने टोकन डाले थे वो रिडीम हो चुके हैं। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो रिडीम हुए हैं उसकी एंट्री हम देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप स्टैकिंग के बगल में जो ट्रांजैक्शन है वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर एक चार दो हज़ार तेईस को यानी दस इकचालीस पे पाँच रिडीम किए गए हैं। और इसका स्टेटस हमें चौबीस से फोर्टी एट आवर के अंदर जो है अपने कनेक्टेड वॉलेट में दिखाई देगा। तो आप कोशिश करें कि जल्द से जल्द इसको रिडीम कर लें। और जैसे ही आप रिडीम करेंगे दोस्तों, अवेलेबल में से उतना माइनस हो जाएगा और रिडीम में उतना प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि सीड रिवार्ड जो है 93 टोटल हैं, उनमें से 71 रिडीम हो चुके हैं और 22 जो है वो अभी भी अवेलेबल है। एक बार मैं सेकंड टाइम करके देखते हैं कि ये हो रहे हैं या नहीं। यहाँ पर ट्रांजैक्शन सिस्टम ले रहा है तो मैं दोबारा एक बार इसको कोशिश करके देखना चाहूँगा कि ये एक्सेप्ट हो रहे हैं या नहीं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप केवल वन टाइम जो है टोकन को रिलीज़ कर सकते हैं। You can redeem only one in a day, thanks. यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि केवल एक ट्रांजेक्शन एक दिन में आप ले सकते हैं, दूसरा ट्रांजेक्शन आप नहीं कर सकते। लेकिन सिस्टम अभी अपडेशन में है, बहुत जल्द आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। ये देखिए दोस्तों, सेकंड ट्रांजैक्शन जो है वो डेबिट नहीं हुआ है। इसका मतलब एक दिन में आप एक बार PVC मेटा टोकन को यहाँ से रिडीम कर सकते हैं। सीड रिवॉर्ड जो है यहाँ पर इंटर सीड रिवॉर्ड, यहाँ पर आप फ़िलहाल फाइव डाल के रिडीम कर सकते हैं और उसका जो स्टेटस है वो आपको एक चार दो हज़ार तेईस यहाँ सबसे ऊपर यहाँ पर दिखाई देगा, रिडीम फाइव टोकन्स। तो दोस्तों हमने रिडीम कर लिया है और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी लोग इसको लोगों तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। और ठीक इस तरीके से अपनी सीड फंडिंग के अंदर आप पांच टोकन को विड्रॉल कर सकते हैं। विड्रॉल करने के लिए आपको सीड फंडिंग के अंदर जाना होगा, जहां पर आपको सीड की रिपोर्ट दिखाई देती है। इंटर सीड रिवॉर्ड में आपको फाइव एंटर करना है, क्योंकि अभी जो मिनिमम क्राइटेरिया फाइव तक ये एक्सेप्ट कर रहा है। उसके बाद आपको रिडीम पर क्लिक करना है। रिडीम के बाद उसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आप सीड रिपोर्ट में नीचे ड्रैग करेंगे, इस टैकिंग के बगल में जो ट्रांजैक्शन है उसके ऊपर जो आपने ट्रांजैक्शन आज का आपका डेबिट हुआ उसकी एंट्री आ जाएगी। तो इतना आपने करना है दोस्तों। और अगर इसको देखने के लिए आपको जाना है तो आप टोकन फार्मिंग के अंदर एंटर करेंगे और टोकन फार्मिंग के अंदर आपको जो यूजर कनेक्टेड वॉलेट है वहाँ पर ये अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर कभी भी शो हो सकता है। तो दोस्तों ये था अभी का करंट अपडेट। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस वीडियो को शेयर करें और अपडेट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस रिडिप्शन का जो है वो अपडेट ले सकें। क्योंकि दोस्तों हम एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो वॉलेट आता है वो ट्रस्ट वॉलेट का आ रहा है और अभी ये चीज़ अपडेट नहीं हुई होगी क्योंकि 48 आवर्स का जो टाइमिंग सिस्टम ने दिया है उसका इंतज़ार करना होगा। उसके बाद ये जो आपकी सीड रिवॉर्ड की जो रिडिप्शन है वो आपके कनेक्टेड वॉलेट में यहाँ पर शो होगी। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अभी केवल जो टोकन फार्मिंग के अंदर है वो केवल दो टोकन अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर अभी जो पांच टोकन आने वाले हैं या फिर वो जो भी अपनी ब्लॉकचेन की जो फीस होगी उसको डेबिट करने के बाद यहाँ पर क्रेडिट होंगे, तो उसका हम इंतज़ार करेंगे दोस्तों। तब तक के लिए thank you, thank you so much. और सभी टीम मेंबर को सीड फंडिंग के अंदर इसको विड्रॉल कराएं क्योंकि आज का दिन आपके पास है और उसके बाद आप नेक्स्ट डे कर सकते हैं। तो तब तक के लिए thank you और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको शेयर करें। Thank you, thank you so much.